हेलो फ्रेंट स्वागत है आपके मेरे स्वेट्यूप चैनल टेक डिस्टल आरेयन में तो फ्रेंट्स अगर आपका कोई ओन्लाइन सौफ है और आप भी IRCTC रेल टिकट बुकिंग का काम करते हैं तो आप हो जाएए सौधान क्योंकि आप पर हो सकती है करवाई और आप FIR के साथ आपको जिर्माना भी लगाए जा सकता है और आप जा सकते हैं जेल फ्रेंट्स कैसे है आपको सौधानी रखनी है क्या सौधानी रखनी होगी कैसे आपको टिकट बुक करना चाहिए इसके लिए वीडियो सुरु से लेकर लास्तक दर्वी दखिए ताकि भवी समय आप कभी भी कोई परशानी में ना फ़स सके फ्रेंट्स उससे पहले आपसे करूँगा रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आप मेरी इस यूटूब चैनल टेक डिस्टल आरियन को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो रेट किलर की बटन को दबा कर चैनल को सस्क्राइब कर ले उसके बगल में जो बेल का बटन है उसको प्रे टिकट बुकिंग करने वाला विदाउट एजन्ट आइडी का बुकिंग करने वाले के इतने लोगों को गिरफतार कर लिया गया और इतने रुपे के जुर्माना लगाया गया ऐसा आए दिन मार्केट में आरेस्टिंग होते रहती है ये कौन से लोग होते हैं और इनको आर और एक होता है authorized IRCTC agent ID वो लोगों के लिए होती है जो लोग अपना business करते हैं यानि अपना swap पे किसे दूसरे ब्यक्ति का ticket book करकर देते हैं उनके लिए authorized agent ID बनना जरूरी होता है अगर किसी भी customer को आप personal ID से ticket book करते हैं और इनकेस अगर वो जाँच होती है और पकड़े जाते हैं तो आप पर EFI और साथी साथ जुर्माना और आपकी jail हो सकती है और आए दिन ऐसे market में होती रहती है इससे बचने के लिए आपको अगर आपका कोई सौफ है तो आप IRCTC authorized agent ID बनकर ticket booking कर सकते हैं इससे आपको बहुत ज़्यादा फाइदा होने वाला है और आपकी income ज़्यादा हो सकती है IRCTC personal ID से आप केवल एक दिन में maximum 6 ticket book कर सकते हैं और एक महीन में ज़्यादा ज़्यादा 12 ticket book कर सकते हैं और IRCTC personal ID से केवल आप अपना या अपने family member में ही ticket book कर सकते हैं अगर किसी अपने customer का ticket booking करते हैं और पकड़े जाते हैं तो आप पर F.I.R. और जुर्माना हो सकता है और आए दिन मार्केट में होते रहता है Friends मैं आपको बता दू IRCTC authorized agent ID बनने के लिए कैसे आप बन सकते हैं और आपको क्या charge लगेगा और उस पर क्या commission मिलेगा authorized agent ID और personal ID में क्या difference है अगर आप उसको पूरे detail में जानना चाते हैं तो आप comment किजेगा मैं एक separate video बना दूँगा फिलाल हम लोग यहाँ पर जानते हैं IRCTC authorized agent ID बनकर अगर आप बनते हैं तो वहाँ पर आपको per ticket पर non AC पर आपको 15 रुपया और आपको AC ticket booking करने पर 30 रुपया का commission भी मिल जाता है लेकिन अगर आप personal ID से ticket booking करते हैं तो आपको commission नहीं मिलता बलकि extra charges लग जाता हैं अगर आप authorized agent ID बनना चाते हैं तो बहुत से company आपको authorized ID बनाने के मुखा देती हैं फिलाल आप spice money से authorized agent ID बन सकते हैं जिसमें आपको other services के साथ authorized agent ID का एक certificates में मिल जाता है जिससे आप कितना भ पाया और कोई भी action नहीं हो सकता है क्योंकि आप इसके authorized agent होंगे फ्रेंड्स अगर आप spice money से agent ID authorized बनते हैं तो वहाँ पर आपको जो company का charges होता है वो 22 रुपया होता है लेकिन अभी आप मेरे थुरू जो IRCTC authorized ID लेना चाहते हैं तो spice money के थुरू आपको मातरे 2000 रुपया पे दिये गए WhatsApp नंबर पर आपको contact करना होगा पर टिकट आपको commission 15 रुपया sleeper पहोगा और AC पर आपको पर टिकट पर 30 रुपय का commission आपको मिल जाएगा friends इस से आप टिकट booking करते आप बहुत ही safe रहेंगे और आप पे कोई भी FIR और कोई भी करवाई नहीं हो सकती क्योंकि ये एक आप business के लिए आपका authorized login ID पासवर्ड मिलेगा मिलते हैं किसी नए वीडियो में तब तक 11, I stay good bye, thank you, bye bye